दोस्तो स्वागत है एक और नई वीडियो में और यहाँ पर देखिए ये गाड़ी जो है ये रोड के किनारे खड़ी हुई थी और पीछे से ट्रक ड्राइबर ने इसमें ठोकर मारी है और ये गाड़ी यहाँ पूल से टकरा गई है और आगे से भी डैमेज हो गई है और कम स खड़ा हुआ वो भी मैं आपको भी दिखाऊंगा दिये रखें आगे से भी डैमेज हो गई पूरी गाड़ी तो कितना नुक्सान हुआ यह कंफरम तो नहीं मालूम है लेकिन हां पचास जार के आसपास इसमें नुक्सान जो हो चुका है आला कि इस गाड़ी का इंसुरेंच है या नहीं है यह भी नहीं मालूम वैसे तो जादातर सारी गाड़ीयों का इंसुरेंच होते ही है तो यह देखिए सामने ट्रक खड़ा हुआ है और ट्राइबर साफ को रोक रखा है और देखिए ट्रक पूरा सही सलामात केवाल यह सुलानामा करवाएगी लेकिन जिनकी गाड़ी है वो मानने को तयार नहीं है वो कहरे हमें हरजाना चाहिए तो आप देखिए कि ट्रक ड्राइबरों को कभी कभी कितना बड़ा जो है हरजाना देना प्रता देखिए क्या हालत ही आगे से गाड़ी की और शीशा बगरा भी टूट गया इसका तो यह पुल बन रहा है पुल के साइट से गाड़ी है चल नहीं थी हाला कि हमने कहा भी ड्राइबर साब से कि आप गाड़ी हटा करके साइट में खड़ी कर लो उसके बाद में अपना जो भी फैसलाओ कर लेना तो पुलिस बुलाई गई है पुलिस आने करने में मानते हैं और तो आप मेरा दिखाने का मतलब यह है कि ट्रक ड्राइबर जो है कुल मिला करके बड़ी गाड़ी वालों की गलती दी जाती है आला कि इनको यहां पर अपनी कार खड़ी नहीं करनी चाहिए थे क्योंकि यहां पर जगए नहीं गाड़ी करने की और कैस पुलिस थाने लेकर के जाएगी गाड़ी को तभी पता लगेगा तो देखिए पुलिस गाड़ी लेकर जा रही है थाने एक पुलिस वाले जो है वो गाड़ी के अंदर बैठ चुके हैं और यह गाड़ी भी लेखिए जा रही है थाने तो अमीद करता हूं वीडियो आया होगा और कैसा लागा कॉमेंट करके बताईएगा चैनल नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा हम मिलते हैं किसी नेक्ट पोडियों तब तक के लिए जय हिंद जय भारत